हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। और आज हम बात करेंगे भारत में जो पंचवर्षीय योजनाएं हैं उनकी बात करेंगे। तो भारत में जो पंचवर्षीय योजनाएं हैं वो बारह पंचवर्षीय योजनाएं हैं। पंचवर्षीय योजना का मतलब होता है एक ऐसी योजना जो पाँच वर्षों के लिए बनाई गई हो। तो सबसे पहले जो शुरुआत है वो उन्नीस सौ इक्यावन में हुई थी और जो योजना आयोग है वो आपका बनाया गया था 1950 में, मार्च 1950 को आपका योजना आयोग बनाया गया था। अब योजना आयोग को समाप्त करके उसकी जगह नीति आयोग बनाया गया है 2015 में। तो इसकी जो शुरुआत हुई थी, तो प्रथम पंचवर्षीय योजना थी उसकी शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ इक्यावन में हुई थी और उस समय जो प्रधानमंत्री थे पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। ठीक है, आगे देखेंगे। तो पहली पंचवर्षीय योजना है उसकी शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ इक्यावन में। ठीक है, और इक्यावन से छप्पन तक चली थी, इक्यावन से छप्पन तक। योजना का उद्देश्य, योजना आयोग का उद्देश्य क्या था वो समझेंगे। योजना आयोग का उद्देश्य था कि जीवन रोजगार के अवसर पैदा करना, जीवन स्तर में तेजी से वृद्धि को बढ़ाना और देश के संसाधनों का कुशल उपयोग करना, इसके लिए योजना बनाई गई थी। पहली पंचवर्षीय योजना है वो उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन के बीच में बनाई गई थी। ये कौन से मॉडल पे आधारित थी, थी? ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार पूछा गया कि प्रथम जो पंचवर्षीय योजना थी वो कौन से मॉडल पर आधारित थी, तो वो आपका था हेराल्ड डोमर। ये इंपॉर्टेंट चीज है, हेराल्ड, ठीक है, हेराल्ड डोमर मॉडल पर आधारित थी। इसका जो प्रमुख उद्देश्य था वो था कृषि व सिंचाई संसाधनों का विकास करना। ठीक है, विकास दर का जो लक्ष्य रखा गया था वो रखा गया था आपका 2.1 प्रतिशत रखा गया था और विकास दर लक्ष्य प्राप्त हुआ था वो 3.6 प्रतिशत प्राप्त हुआ था। जो लक्ष्य रखा गया था उससे ज़्यादा लक्ष्य हमें प्राप्त हुआ। और आगे देखेंगे, ये योजना कृषि मूल्य, स्थिरता, बिजली और परिवहन पर केंद्रित थी। ठीक है, आगे देखेंगे उन्नीस सौ बावन में सबसे पहले जो सामुदायिक विकास कार्यक्रम है वो प्रारंभ किया गया था। ऐसा क्वेश्चन भी बहुत बार एग्जाम में आता है कि सामुदायिक विकास कार्यक्रम है वो कब प्रारंभ किया गया, वो आपका उन्नीस सौ बावन में प्रारंभ किया गया और प्रथम पंचवर्षीय योजना के बीच में प्रारंभ किया गया था। उन्नीस सौ तिरपन में आपका राष्ट्रीय प्रसार योजना, ठीक है, वो उसकी शुरुआत की गई थी उन्नीस सौ तिरपन में। और उन्नीस सौ तिरपन में ही यूजीसी विश्वविद्यालय अनुदान योजना उपयोग किया गया था, की स्थापना की गई थी।
बात करते हैं उन्नीस में, जो उन्नीस में, ठीक है, it, integral coach factory जो कहाँ पर है, आपकी चेन्नई में स्थापित की गई थी और उसी के साथ हीराकुंड बाँध घाटी तथा भाखड़ा नांगल घाटी परियोजना भी इसकी शुरुआत की गई थी। आगे देखेंगे, बात करते हैं दूसरी योजना थी जो आपके उन्नीस सौ छप्पन से इकसठ के बीच में प्रारंभ हुई थी। ठीक है, ये कौन से मॉडल पर आधारित थी? वो थी पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी। ऐसी योजना जो पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी वो द्वितीय पंचवर्षीय योजना थी। इसमें था आपका जो उद्योगों के विकास को प्राथमिकता देना और इसका जो विकास दर जो लक्ष्य रखा गया था वो 4.5 प्रतिशत प्राप्त रखा गया था और जो प्राप्त दर थी वो 4.2 प्रतिशत जो आपकी विकास दर जो प्राप्त हुआ था वो लक्ष्य से कम हुआ, 4.2 प्रतिशत हुआ। इसके आगे देखेंगे भारत में दूसरी औद्योगिक नीति प्रस्तुत की गई इस योजना के तहत। ठीक है, इस योजना में तीन जो इस्पात संयंत्रों की स्थापना की गई थी। सबसे पहला जो आता है भिलाई, जो आपका छत्तीसगढ़ में है, सोवियत संघ के, के साथ में की सहायता से ये बनाया गया था। दूसरा है आपका राउरकेला, जो राउरकेला है वो ओडिशा में है, जो जर्मनी की सहायता से इसको स्थापित किया गया था। तीसरा आता है आपका दुर्गापुरा, दुर्गापुरा है जो वेस्ट बंगाल में, जो ब्रिटेन की सहायता से इसको स्थापित किया गया था। आपके तीन संयंत्र इस्पात संयंत्रों की स्थापना की थी, राउरकेला, भिलाई और दुर्गापुरा। आगे देखेंगे उन्नीस सौ अट्ठावन को अखिल भारतीय खाद्य व ग्राम उद्योग बोर्ड की स्थापना की गई। जो ये इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन पूछ जाता जाता है कि अखिल भारतीय खाद्य व ग्राम उद्योग बोर्ड की स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ अट्ठावन को की गई थी। और उसी के साथ आईआईटी कानपुर, आईआईटी दिल्ली, मद्रास व बॉम्बे की भी स्थापना इसी योजना में की गई थी। ठीक है, पंचायती राज, तो पंचायती राज की स्थापना है वो सबसे पहले 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को बगदरी गाँव, बगदरी गाँव आपका कहाँ पर है? नागौर में इसकी स्थापना की गई थी। बात करते हैं तीसरी पंचवर्षीय योजनाओं की। जो तीसरी जो पंचवर्षीय योजनाएँ हैं वो आपकी उन्नीस सौ इकसठ से लेके उन्नीस सौ छियासठ तक हुई थी और जो मॉडल था वो आपका महालनोबिस व सुखमय चक्रवर्ती। कौन सा मॉडल? महावीर सुखमय चक्रवर्ती एवं महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी। इसके जो विकास दर की बात करें तो विकास दर है वो आपका 5.6 प्रतिशत रखा गया था। और बात करते हैं इसकी विकास दर की प्राप्त की तो वो बहुत ही कम हमें प्राप्त हुआ था 2.4, क्योंकि ये योजना सबसे असफल योजनाओं की श्रेणी में आती है और इस योजना के असफल में होने में प्रमुख तीन कारण थे जो आप आगे देखेंगे।
बात करते हैं इसके उद्देश्यों की, जो अर्थव्यवस्था को आत्मनिर्भर बनाना, इसमें उद्देश्य था कि आपकी अर्थव्यवस्था है वो आत्मनिर्भर बने तथा सबसे असफल पंचवर्षीय योजनाओं की श्रेणी में गिना जाता है। यदि एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आता है कि ऐसी योजना, ऐसी पंचवर्षीय योजना कौन सी है जो सबसे असफल योजना रही, वो थी आपकी तीसरी पंचवर्षीय योजना थी जो आपकी सबसे असफल पंचवर्षीय योजनाओं की श्रेणी में गिना जाता है। इस योजना में बोकारो संयंत्र जो आपका कहाँ पर है, झारखंड, झारखंड में स्थापित किया गया था बोकारो संयंत्र की तीसरी योजनाओं में, ठीक है, पंचवर्षीय योजना में। और उसी के साथ यूटीआई जो यूनिट ट्रस्ट ऑफ इंडिया की स्थापना की गई थी, कब की गई थी, उन्नीस सौ चौसठ में। और उसी के साथ बात करते हैं भारतीय औद्योगिक विकास बैंक की स्थापना की गई थी। उद्योगों को बढ़ाने के लिए, ठीक है, उनको मजबूत करने के लिए औद्योगिक विकास बैंक की स्थापना की गई थी, वो कब की गई थी, उन्नीस सौ चौसठ में। बात करते हैं उसी के साथ उसी के एक साल बाद में उन्नीस सौ पैंसठ में आपकी जो एफसीआई है, भारतीय खाद्य निगम है, उसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ पैंसठ में। और उन्नीस सौ पिचासी में भारत में कृषि आयोग की कृषि कीमत व लागत आयोग में परिवर्तित किया गया था। यदि एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आता है कि जो भारतीय खाद्य निगम की स्थापना कब की गई थी, वो की गई थी उन्नीस सौ पैंसठ में, और कौन सी पंचवर्षीय योजनाओं में स्थापित इसको किया गया था, ठीक है, स्थापना की गई थी, तो वो थी आपकी तीसरी पंचवर्षीय योजनाओं में, जो सबसे असफल योजनाएं मानी जाती है। बोकारो है, बोकारो जो संयंत्र है वो आपका झारखंड में है, वो भी इसी योजना के तहत स्थापित किया गया था। और जो बाकी के तीन संयंत्र है, राउरकेला, भिलाई, ठीक है, ये आपके दूसरी पंचवर्षीय योजनाओं की श्रेणी में आते हैं। आगे देखेंगे उन्नीस सौ छियासठ से उन्नीस की योजना बात करिए, उसके बीच में इस योजना का अवकाश रहा था, ठीक है, और तीन वार्षिक योजनाएं चलाई गई थी जिसमें हरित क्रांति का क्रियान्वयन किया गया था, जो हरित क्रांति के जनक है एम एस स्वामीनाथन है, ठीक है। उन्नीस सौ छियासठ और उनहत्तर के बीच की बात करें तो ऐसे समय में उस समय क्या हुआ था कि ये योजना का अवकाश रहा था, ठीक है। उन्नीस सौ छियासठ में भारतीय मुद्रा का अवमूल्यन हुआ और इस योजनाओं के ऐसी उन्नीस सौ छियासठ में किसका हुआ, भारतीय मुद्रा का अवमूल्यन हुआ। और असफलता के कारण थे तो वो सबसे पहला कारण था उन्नीस सौ बासठ का, जो उस समय हुआ था भारत और चीन का युद्ध। और उसके बाद में बात करते हैं उन्नीस सौ पैंसठ की, जो उस समय हुआ था भारत और पाक का युद्ध। और उन्नीस सौ पैंसठ और छियासठ की बात करें तो उस समय भारत आकालन आपका आपातकाल की स्थिति पैदा हो गई थी, ठीक है, अकाल हुआ था उसमें, आकलन नहीं है ये अकाल है।
उस समय अकाल की स्थिति पैदा हो गई थी, इसलिए विकास दर है वो ज़ीरो दो पॉइंट चार प्रतिशत ही रही थी और ये योजना असफल रह गई थी। आगे बात करेंगे हम चौथी पंचवर्षीय योजना। चौथी पंचवर्षीय योजना है वो उन्नीस सौ उनहत्तर से लेके चौहत्तर के मध्य चली थी और कौन से मॉडल पर आधारित थी? गाडगिल मॉडल पर आधारित थी। जो इसका विकास दर का था वो 5.5 प्रतिशत रखा गया था लक्ष्य, लेकिन वो जो प्राप्त हुई जो विकास दर थी वो 3.3 प्रतिशत थी। इसमें क्या हुआ था कि प्रधानमंत्री है वो चेंज हो गया था और अब जवाहरलाल नेहरू की जगह है इंदिरा गांधी पीएम बन चुकी थी। और इसमें सबसे पहले गरीबी हटाओ का नारा है वो इस योजना में दिया गया था। एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन आता है ऐसा कि गरीबी हटाओ का नारा है वो कौन सी पंचवर्षीय योजना में दिया गया था? वो दिया गया था आपका चौथी जो योजना थी पंचवर्षीय योजना, गरीबी हटाओ का नारा। और उसके बाद में गरीबी उन्मूलन जो संबंधित कार्य है वो आगे किए गए थे। 19 जुलाई 1969 को 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण, सबसे पहले जो राष्ट्रीयकरण किया गया था वो उन्नीस सौ उनहत्तर में किया गया था। 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था। परिवार नियोजन जो कार्यक्रम है वो भी इसी योजना के तहत चला गया था, चौथी पंचवर्षीय योजना के। और उसी समय श्वेत क्रांति है, वो श्वेत क्रांति भी उसी समय 1970 में प्रारंभ हुई थी। और इसके जो जनक थे वो थी वर्गीज कुरियन। श्वेत क्रांति के जो जनक है वो वर्गीज कुरियन है और हरित क्रांति के जनक है वो एम एस स्वामीनाथन थे, ठीक है। और श्वेत क्रांति को ऑपरेशन फ्लड के नाम से भी जाना जाता है। ऐसी योजना जिसे ऑपरेशन फ्लड के नाम से जाना जाता है, ऐसी क्रांति, तो एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि ऐसी कोई क्रांति जिसको ऑपरेशन फ्लड के नाम से जाता है, श्वेत क्रांति, हरित क्रांति, तो आपकी आएगी श्वेत क्रांति। इसके जो जनक थे वो थे वर्गीज कुरियन और जो हरित क्रांति के जनक थे एम एस स्वामीनाथन थे। बात करते हैं उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में सूखा प्रवण क्षेत्र कार्यक्रम है वो स्थापित किया गया था, ठीक है, उसको प्रारंभ किया गया था। बात करते हैं पांचवी पंचवर्षीय योजना की। पांचवी पंचवर्षीय योजना है वो उन्नीस सौ चौहत्तर से अठहत्तर के बीच में प्रारंभ की गई थी। तो इसका विकास दर था वो 4.4 प्रतिशत रहा था, लेकिन इसने जो लक्ष्य प्राप्त किया वो आपका 4.8 प्रतिशत प्राप्त किया। जो विकास दर की जो दर है उससे कहीं अधिक इसने लक्ष्य प्राप्त किया। और वो जो प्रस्ताव था, जो मॉडल का प्रस्ताव था, वो था आपके डीपी धर ने इन्होंने प्रस्ताव तैयार किया गया था। इसमें जो लक्ष्य रखा गया था वो गरीबी उन्मूलन के साथ आत्मनिर्भरता को प्राप्त करना था। मई 1974 में परमाणु परीक्षण किया गया था। जो परमाणु परीक्षण था वो पोखरण में किया गया था।
उन्नीस सौ चौहत्तर में न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम भी इसी योजना में प्रारंभ किया गया था और उन्नीस सौ पचहत्तर में है आपकी आरआरबी की स्थापना की गई, राजस्थान रूरल बैंक है, उसकी स्थापना भी पांच ही पंचवर्षीय योजनाओं में की गई थी। एग्जाम में ऐसा यदि क्वेश्चन आता है कि आरआरबी की स्थापना कौन सी पंचवर्षीय योजना में की गई थी, तो वो आपकी पांचवी पंचवर्षीय योजना थी। उसी के साथ बीस सूत्री कार्यक्रम है वो भी उन्नीस सौ पचहत्तर में ही किया गया था, प्रारंभ किया गया था। और राष्ट्रीय आपातकाल की स्थिति है वो भी आपकी उन्नीस सौ पचहत्तर में ही रही। तो उन्नीस सौ पचहत्तर में तीन बड़ी चीज़ें हैं, आरआरबी की स्थापना, बीस सूत्री कार्यक्रम और राष्ट्रीय आपातकाल की स्थिति है वो भी उसी समय पैदा हुई थी। और बात करते हैं उन्नीस सौ सतहत्तर और अठहत्तर के बीच में, तो गरीब उन्नीस सौ सतहत्तर और अठहत्तर में गरीबी निवारण हेतु एक योजना चलाई गई, अंत्योदय योजना। ये योजना बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसा एक इसमें एग्जाम के क्वेश्चन आता है कि अंत्योदय जो कार्यक्रम है गरीबी हटाओ, वो कौन सी योजना में कब प्रारंभ किया गया था, तो वो पांच ही पंचवर्षीय योजनाओं में उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर के बीच में हुआ था। इसमें जो विशेष है जो वो ये है कि कार्यकाल से पहले समाप्त होने वाली एकमात्र योजना, ऐसी योजना जो अपने कार्यकाल, पंचवर्षीय योजना को जो कार्यकाल होता है वो पाँच वर्ष का होता है, लेकिन ये योजना अपने जो समय है पाँच वर्ष के समय से उससे पहले ही समाप्त हो गई थी। ठीक है, एकमात्र ऐसी योजनाएं हैं पंचवर्षीय योजनाएं, और जो सबसे असफल योजनाओं की श्रेणी में आती है वो तीसरी पंचवर्षीय योजना आती है। और अपने समय से पहले ही समाप्त होने वाली योजना है वो पांचवी पंचवर्षीय योजना है। आगे देखेंगे, इसमें एक रोलिंग प्लान के आया था, इस दौरान सबसे ज़्यादा विमुद्रीकरण अपनाया गया था और उन्नीस सौ अठहत्तर और 80 में बनाया गया था। ठीक है, इस रोलिंग प्लान को कब बनाया गया था? उन्नीस सौ अठहत्तर और 80 के बीच में बनाया गया था। उसके जो जनक थे वो कौन थे? डॉक्टर गुन्नार मिर्डाल। इनकी जो पुस्तक थी Indian economy and its border setting, ये इनकी एक पुस्तक थी जो इम्पोर्टेंट पुस्तक है, उन्होंने एक पुस्तक लिखी थी, ठीक है, रोलिंग प्लान के ऊपर। और इसमें जो 1979 को ग्रामीण युवा स्वरोजगार प्रशिक्षण कार्यक्रम, युवाओं को रोजगार देने के लिए एक प्रशिक्षण कार्यक्रम जो प्रारंभ किया गया था वो 1979 में किया गया था। और रोलिंग प्लान है वो उन्नीस सौ अठहत्तर और 80 के बीच में हुआ था और उसके जो जनक थे वो कौन थे? आपके डॉक्टर गुन्नार मिर्डाल, जिनकी पुस्तक थी Indian economy and its border setting, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट पुस्तक थी। ठीक है, और जो ये रोलिंग प्लान का जो कार्यकाल था अठहत्तर और अस्सी के बीच में, उसमें 1979 को आपका ग्रामीण युवा रोजगार स्वरोजगार प्रशिक्षण कार्यक्रम का जो प्रारंभ किया गया था। बात करते हैं छठी पंचवर्षीय योजनाओं की, तो छठी पंचवर्षीय योजनाओं का जो समय था वो 1980 से उन्नीस सौ पिचासी के बीच में रहा था और इसका जो विकास दर का जो लक्ष्य है वो 5.2 रखा गया था और जो प्राप्त हुआ था वो आपका 5.7 प्रतिशत प्राप्त हुआ था। इसमें जो मॉडल था वो आगत निर्गत मॉडल पर आधारित था।
उद्देश्य गरीबी उन्मूलन व रोजगार में वृद्धि करना, ठीक है। और उसी समय इसी जो प्लान था वो पंचवर्षीय योजना होती उन्नीस सौ अस्सी और पिचासी के बीच में नाबार्ड की स्थापना की गई थी उन्नीस सौ बयासी में, ठीक है। और महिला व बाल विकास कार्यक्रम भी प्रारंभ भी इसी पंचवर्षीय योजना में हुआ था, छठी पंचवर्षीय योजना में। बात करते हैं उन्नीस सौ अस्सी में तो समन्वित ग्रामीण विकास कार्यक्रम है वो इस योजना में प्रारंभ किया गया था। इस योजना में जनसंख्या संबंधी संरक्षण व सुधार हेतु प्रोग्राम है वो स्वीकार किया गया था, प्रथम बार स्वीकार किया गया था। और एक एनआरपी जिसको बोलते हैं राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार कार्यक्रम, ठीक है, नेशनल रूरल डेवलपमेंट, ठीक है, और एम्प्लॉयमेंट और प्रोग्राम जिसकी स्थापना की गई थी। और ग्रामीण भूमिहीनों के लिए रोजगार गारंटी योजना, रूरल लैंडलेस, ठीक है, ए का मतलब होता है एम्प्लॉयमेंट, जे का मतलब गारंटी और पी का मतलब प्रोग्राम। ये आपका रोजगार गारंटी योजना, ग्रामीण भूमिहीनों के लिए रोजगार गारंटी योजना वो प्रारंभ की गई थी इसी योजना में। और आज हमने पढ़ी जो छह प्रकार की योजनाएं जो है वो पढ़ी, अभी छह प्रकार की योजनाएं और हैं और उसके बाद में हम बात करेंगे इन योजनाओं से जो संबंधित है क्वेश्चन वो उनकी बात करेंगे आगे वाले जो वीडियो है उसमें। और मैं ये उम्मीद करता हूँ कि इस योजना में जो भी है, जितने भी क्वेश्चन प्रकार से बनते हैं, कितने भी प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं, वो हम सारे करवाएंगे। और इस योजना में हर एग्जाम में इस योजना से रिलेटेड दो या तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं। श्वेत क्रांति है, हरित क्रांति है, उनके जनक, और रोजगार गारंटी योजना कौन सी योजना में आई थी, सबसे असफल योजना, ठीक है। और ये चीज़ें जो एग्जाम में बहुत बार पूछी जाती है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आज का सेशन आपको अच्छे से समझ में आया होगा। और अब अब हम बात करेंगे आगे आने वाली जो योजनाएं हैं, नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे जो छह योजनाएं बच गई हैं उनकी हम बात करेंगे। और उसके बाद में हम बात करेंगे क्वेश्चन वगैरह की, तो सारा आपका इसमें कंप्लीट करवाया जाएगा, जितनी भी योजनाएं हैं वो सारी आपकी कंप्लीट करवाएगी। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।